What's up everyone, welcome back to another new video. आज के इस वीडियो में हम लोग वन पीस के एपिसोड नंबर 144 को हिंदी में एक्सप्लेन करने वाले हैं और आज के इस वीडियो में हम लोग कोई भी इंट्रो नहीं लगाने वाले हैं। आप लोग बताओ कि वीडियो में इंट्रो लगाओ या फिर नहीं, क्योंकि जो पहला वाला इंट्रो था वो बहुत ज़्यादा पुराना हो गया था। मुझे लगता है कि बिना इंट्रो के वीडियो ही बहुत ज़्यादा अच्छा होगा। तो हम लोग सीधा वीडियो पे जंप करते हैं बिना इंट्रो के। एपिसोड के स्टार्टिंग में हम लोग स्ट्रॉ हैट क्रू को देखते हैं। सब लोग देखते हैं कि आसमान से बारिश हो रहा है। उसके बाद ही उन लोगों को पता चलता है कि ये बारिश नहीं, ये टूटा हुआ शिप का पार्ट है और सब लोगों में बहुत ज़्यादा हल्ला मच जाता है, आसमान से शिप कैसे गिर रहा है और टूटा हुआ। पहले तो सब लोग बहुत ज़्यादा पैनिक्ड हो जाते हैं, लेकिन उसके बाद धीरे धीरे उस सिचुएशन को समझता है और उससे बाहर निकलते हैं। हम लोग देखते हैं कि आसमान से एक बहुत बड़ा शिप रैक गिरा है उन लोगों के शिप के साइड में और ये देखने के बाद सब लोग बहुत ज़्यादा चौंक गए हैं। जो luffy है वो कहता है कि आसमान से कैसे कुछ गिर सकता है। जो जोरा है वो कहता है कि आसमान तो पूरी तरीके से साफ है। जो उसप और चॉपर है वो लोग बहुत ज़्यादा डर रहे हैं और कहते हैं कि ये ग्रैंड लाइन बहुत ज़्यादा खतरनाक है। पहले ये रेनबो मिस्ट, उसके बाद शिप्स ग्रेवयार्ड और अभी ऊपर से हम लोगों के ऊपर शिप गिर रहा है टूटा फूटा। हम लोग क्या करें, ये जगह बहुत ज़्यादा वियर्ड है। और उसके बाद जो नामी है वो कहती है कि देखो एक और प्रॉब्लम हो गया, मेरा जो लॉक पोज है लगता है वो ख़राब हो गया, वो टूट गया, क्योंकि इसका जो पिन है वो अपवर्ड दिखा रहा है, आसमान की तरफ दिखा रहा है। तो जो रॉबिन है वो कहती है कि लगता नहीं हमारा जो लॉक पोज है वो नष्ट हुआ है, वो टूटा है, क्योंकि जो लॉक पोज होता है वो किसी भी आइलैंड के जो स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिज्म फील्ड है उसकी तरफ पॉइंट करते हैं। अगर हमारा लॉक पोज ऊपर की तरफ पॉइंट कर रहा है इसका मतलब यह है कि ऊपर sky island है। और ये सुनने के बाद सब लोग कहते हैं कि sky island वो क्या है। जो रॉबिन है वो कहती है कि ये जो समुद्र है वो बहुत ज़्यादा वियर्ड है और उससे भी ज़्यादा वियर्ड है ग्रैंड लाइन। और यहाँ पर हम लोग हमारे कॉमन सेंस के ऊपर भरोसा नहीं कर सकते, हम लोग एक ही चीज़ पर भरोसा कर सकते हैं वो है लॉक पोज। अगर लॉक पोज दिखा रहा है ऊपर की तरफ, इसका मतलब ऊपर की तरफ एक आइलैंड है जिसका नाम है sky island. तो सब लोग पूछते हैं, जो luffy है वो कहता है कि सच में क्या आसमान में कोई आइलैंड है? तो जो रॉबिन है वो कहती है कि नहीं, एक आइलैंड ही नहीं, आसमान में पूरा एक समुंदर है। तो यह सुनने के बाद जो luffy और उसप है वो लोग नाचने लग जाता है और कहते हैं कि चलो रेडार को ऊपर की तरफ करो, हम लोग जाएंगे sky island पे। हम लोग देखते हैं कि जो रॉबिन है वो उन दोनों को चुप करा देती है और कहती है कि देखो मैंने इसके बारे में बस सुना है, मैंने कहीं पर भी पढ़ा नहीं है, इसका कोई सबूत नहीं है मेरे पास। तो जो नामी है वो कहती है कि सबूत नहीं है, सबूत कैसे होगा, क्योंकि ये कभी पॉसिबल ही नहीं है। तुम लोग सोच के देखो, एक आइलैंड क्या ज़मीन से निकल के आसमान में फ्लोट कर सकता है और एक पूरा का पूरा ओशन, ये कभी नहीं हो सकता। जो जोरा है वो कहता है कि मैं ऊपर की तरफ देख रहा हूँ, जो आसमान है वो पूरी तरीके से साफ है, लेकिन हम लोगों को कुछ भी नहीं दिख रहा है। तो उसके बाद जो रॉबिन है वो कहती है कि देखो जो दिखता है वो होता नहीं और जो होता है वो दिखता नहीं। ग्रैंड लाइन पे हम लोगों ने बहुत सारे तरह तरह के चीज़ देखा है और ये देखने के बाद हम लोगों को इतना तो पता चल गया कि यहाँ पर कुछ भी हो सकता है। देखो अभी हम लोगों का ये प्रायोरिटी नहीं होना चाहिए कि जो लॉक पोज है वो नष्ट हो गया है। मुझे हंड्रेड परसेंट पता है कि जो लॉक पोज है वो नष्ट नहीं हुआ है।
हम लोग को अभी ये पता लगाना पड़ेगा कि हम लोग sky island पे कैसे पहुँचे। वहाँ पर जाने का कोई ना कोई रास्ता तो ज़रूर होगा। देखो इतना बड़ा शिप ऊपर से गिरा है, इसका मतलब जो शिप गिरा था वो ऊपर गया था किसी ना किसी तरीके से। और ये शिप तो बहुत ज़्यादा साइज में बड़ा भी है, अगर ये शिप जा सकता है तो हम लोग का गोइंग मैरी भी जा सकता है। हमें बस हमारा रास्ता ढूंढना पड़ेगा। और उसके अगले सीन में हम लोग रॉबिन को देखते हैं, वहाँ पर उसको एक कॉफिन मिलता है और उस कॉफिन के जो टुकड़े है, जो हड्डियाँ है, उसको जोड़ने की कोशिश करता है। उसके अगले सीन में हम लोग देखते हैं कि जो luffy और उसब है वो लोग चले जाते हैं उस टूटे फूटे शिप के ऊपर, वहाँ पर वो लोग खेल रहे हैं, वहाँ पर कुछ ना कुछ ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं। उसके अगले सीन में हम लोग रॉबिन को देखते हैं, उसने पूरा कंप्लीट कर लिया उस कल को जोड़ने में। और उस कल को जोड़ने के बाद हम लोग को ये दिखता है कि उसके स्कल के ऊपर तीन बड़े बड़े छेद है। और ये देखने के बाद वो लोग कहते हैं कि लगता है कि ये एक्सटर्नल छेद है। तो उसके बाद जो रॉबिन है वो कहती है कि डॉक्टर तुमको तो पता है ना ये छेद कैसे है, ये छेद क्या है। तो जो डॉक्टर मतलब जो चॉपर है वो कहता है कि हाँ ये एक मेडिकल टेक्निक है जिसका नाम है क्रेटराइजेशन। इसे ब्रेन ट्यूमर के ऑपरेशन के लिए यूज़ किया जाता था पहले के ज़माने में। ये एक मेडिकल ट्रीटमेंट है जो कि पहले के लोग बहुत ज़्यादा यूज़ करते थे, लेकिन अभी इस टेक्निक को कोई भी यूज़ नहीं करता। तो जो रॉबिन है वो इस स्कल को और भी थोड़ा सा एग्जामिन करती है और कहती है कि लगता है ये जो स्कल है वो 200 साल पुराना है और लगता है कि इसका जो टीथ है वो बहुत ज़्यादा अच्छा है, बहुत ही अच्छे कंडीशन में है और लगता है कि इसने थार यूज़ किया था और पहले के ज़माने में जो साउथ ब्लू के लोग हैं वही थार ज़्यादा यूज़ करते थे। लगता है ये जो इंसान था वो साउथ ब्लू से था। और उसके बाद वो एक किताब निकालती है और उस किताब में वो ढूंढने की कोशिश करती है और उसको एक शिप मिल भी जाता है। जिस तरह का एक शिप आसमान से गिरा था सेम टू सेम उसी तरह का एक शिप का पिक्चर उन लोगों को मिल जाता है और वहाँ पर लिखा हुआ है इसका नाम था सेंट ब्रिज और ये साउथ ब्लू के एक किंगडम से निकला था जिसका नाम था ब्रिज। और ये 208 साल पहले इसका सेल स्टार्ट किया था, उसके बाद इसका कोई आता पता नहीं चला, उसमें जो लोग थे वो भी कभी वापस नहीं आए। तो उसके बाद जो रॉबिन है वो कहती है कि लगता है ये जो शिप था वो 200 साल से sky island पे था, इसलिए किसी को भी नहीं मिला। और उसके बाद जो नामी है वो कहती है कि मरे हुए चीज़ों को देख के तुमको सब कुछ पता चल जाता है, मरे हुए बोन को देख के। जो रॉबिन है वो कहती है कि हाँ मरे हुए लोग बात नहीं कर सकते, लेकिन उन लोग के पास बहुत सारा इन्फॉर्मेशन होता है। अभी हम लोग को जो सबसे ज़्यादा चाहिए वो है इन्फॉर्मेशन। और उसके बाद वो कहती है कि जो शिप है उसको अगर हम लोग छानबीन करें तो हम लोग को कुछ मिल सकता है। तो जो नामी है वो कहती है कि जो शिप है वो तो समुद्र के नीचे डूब रहा है। हम लोग देखते हैं कि उसके साथ साथ जो luffy है वो भी डूब रहा था, वो सब बहुत मुश्किल से उसको वहाँ से बाहर निकालता है। और luffy बाहर आने के बाद सबसे पहले चिल्ला के कहता है कि देखो मुझे क्या मिला, सबसे ज़रूरी सबसे खतरनाक चीज़ मुझे मिला। और उसके बाद वो एक नक्शा दिखाता है और उस नक्शे में लिखा हुआ है स्काईपिया, मतलब एक sky island का नक्शा है। और ये देखने के बाद सब लोग बहुत ज़्यादा खुश हो जाते हैं। जो luffy है जो उस है वो लोग तो नाच रहे हैं, कहते हैं कि हम लोग जाएंगे स्काईपिया पे, sky island पे, और वो लोग नाच रहे हैं। तो जो नामी है वो स्काईपिया का मैप देखने के बाद कहती है कि हम लोग देख सकते हैं कि ये स्काईपिया का एक मैप है, लगता है यहाँ पर एक sky island एग्जिस्ट करता है शायद, लेकिन इसका कोई पॉसिबिलिटी नहीं है क्योंकि आजकल मार्केट में बहुत सारे फेक मैप भी है। और ये सुनने के बाद जो luffy और उसब का चेहरे का जो खुशी था वो मर जाता है।
तो उसके बाद जो नामी है वो चिल्ला चिल्ला के कहती है कि देखो luffy, हम लोगों को मैप मिल गया, हम लोगों को पता भी नहीं ये असली का है या फिर फेक है, लेकिन हम लोग ऊपर कैसे जाए, मैं नेविगेटर हूँ लेकिन मैं शिप को ऊपर नहीं चढ़ा सकता। तो जो luffy है वो कहता है कि तुम इस शिप के नेविगेटर हो, कोई ना कोई रास्ता निकालो, हम लोग इस शिप को कैसे उड़ाए। जो नामी है उसको बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाती है और luffy को मार के वो आ जाती है और सब लोगों को कहती है कि देखो हम लोगों को चाहिए इन्फॉर्मेशन, जैसा रॉबिन ने कहा है कि अगर ये शिप जा सकता है तो हम लोगों का गोइंग मैरी भी जा सकता है, हम लोगों को चाहिए इन्फॉर्मेशन। और मुझे लगता है कि उस शिप में बहुत सारा इन्फॉर्मेशन है, जितना सारा इन्फॉर्मेशन है हम लोगों को एक्सट्रैक्ट करना पड़ेगा। तो जो उसब है वो कहता है कि वो शिप तो ऑलरेडी डूब गया है। तो जो नामी है वो कहती है कि हम लोग करेंगे salvage. और उसके बाद जो चॉपर है वो पूछता है कि salvage क्या होता है। जो रॉबिन है वो कहती है कि टूटे हुए जहाज को जो लोग ऊपर उठाते हैं उसको कहते हैं salvage. तो उसके बाद हम लोग देखते हैं कि luffy, जोरो और सांजी एक एक करके बैरल का सूट पहनते हैं। जो luffy का सूट है वो डबल बैरल का सूट है, उसका फुल बॉडी कवर है, क्योंकि उसने डेविल फ्रूट खाया है तो पानी के नीचे वो पानी को टच नहीं कर पाएगा। और उसके बाद जो उस समय वो कहता है ये मेरा सूट बिल्कुल फुल प्रूफ है, तुम लोग पानी के नीचे भी सांस ले पाओगे। तो उसके बाद हम लोग देखते हैं कि उस सूट को पहनने के बाद तीनों ही पानी में कूद जाते हैं। और उसके बाद पानी में जब कूदता है हम लोग देखते हैं कि उन लोगों के सूट के साथ एक पाइप लगा हुआ है और उस पाइप से वो लोग ऊपर से ऑक्सीजन नीचे पंप कर रहे हैं। और नीचे उतरने के बाद जो luffy है वो नीचे से बात करता है कहता है कि यहाँ पर तो बहुत सारे सी मॉन्स्टर है। जो जोरो है वो कहता है कि अरे यहाँ पर तो एक बहुत बड़ा स्नेक भी है। और जो सांजी है वो कहता है कि अरे सारे के सारे सी मॉन्स्टर तो मेरे तरफ ही आ रहा है, लगता है मुझे इन लोगों के साथ फाइट करना पड़ेगा। और उन लोगों का कॉन्वर्सेशन सुनता है वो सब बाहर, और सुनते ही उसका फट जाता है, कहता है कि अच्छा हुआ मैं नीचे नहीं गया। तो उसके बाद जो स्ट्रॉ हैट क्रू के लोग हैं उन लोगों को कुछ आवाज़ सुनाई देता है। वो लोग देखता है कि दूर से एक शिप आ रहा है और उसमें बहुत सारे लोग हैं, सब लोग चिल्ला रहे हैं salvage salvage. और वहाँ पर एक मंकी भी है और वो उन लोगों का कैप्टन है। और जो मंकी है वो कहता है कि मैं salvage किंग हूँ, कोई भी डूबा हुआ शिप मुझसे बच नहीं सकता और मेरे टेरिटोरी में जो शिप डूबता है वो शिप मेरा होता है, मैं हूँ salvage किंग और मशीरा पायरेट का कैप्टन। और उसके बाद उसके नजर में आता है स्ट्रॉ हैट क्रू का गोइंग मैरी, और वो चिल्ला चिल्ला के कहता है कि तुम लोग कौन हो, यहाँ पर क्या कर रहे हो, ये जो जगह है वो मेरा टेरिटोरी है, यहाँ पर जो भी शिप डूबता है वो मेरा है, तुम लोगों ने कुछ लिया तो नहीं। जो नामी है वो कहती है कि नहीं नहीं, हम लोगों ने कुछ भी नहीं लिया, हम लोगों ने कुछ भी टच नहीं किया, हम लोगों को तो salvage करना आता भी नहीं है। और उसके बाद नामी को यह समझ में आ जाता है कि जो बंदर है उसको फ्लैटरी बहुत ज़्यादा पसंद है, उससे वो बहुत ज़्यादा खुश होता है। तो जो नामी है वो बहुत ज़्यादा क्यूट बनने की कोशिश करती है और कहती है कि देखो तुम बहुत ज़्यादा हैंडसम हो और तुम जैसे हैंडसम मैन को मैंने कभी भी salvage करते हुए नहीं देखा, क्या हम लोग यहाँ पर रुके तुम लोगों को ऑब्जर्व कर सकते हैं। तो जो मंकी है वो बहुत ज़्यादा फ्लैटर हो जाता है और वो हंसते हंसते कहता है कि हाँ ठीक है, अगर तुम लोगों ने नहीं देखा तो इस हैंडसम मैन को salvage करते हुए तुम लोग देख सकते हो। तो उसके अगले सीन में हम लोग देखते हैं कि मशीरा पायरेट के एक बंदे को कोई बहुत ज़्यादा पीट देता है। तो उसका जो कैप्टन है वो कहता है कि क्या हुआ, क्या सी किंग ने तुम लोगों के ऊपर हमला किया।
तो वो बंदा कहता है कि नहीं सीकिंग नहीं, वहाँ पर इंसान है और उन लोगों ने हम लोगों को पीटा है। मतलब बेसिकली जोरो, luffy और सांजी ने पीटा है। और उसके बाद वो उन लोगों की तरफ देखता है, नामी और रॉबिन की तरफ देखता है और कहता है कि सुनो तुम लोग, तो वो लोग डर जाते हैं। लेकिन उसके बाद वो कहता है कि देखो नीचे लगता है कोई इंट्रूडर है, तुम लोग ध्यान से रहना। तो जो नामी और उसब है वो लोग कहते हैं कि जो मशरा पायरेट का कैप्टन है ये एक बहुत बड़ा इडियट है, उन लोगों को पता नहीं चला कि हमारे लॉन्डो ने उन लोगों को पीटा है और ये उन लोगों को पता भी चलना नहीं चाहिए, क्योंकि अगर पता चल गया तो बहुत बड़ा प्रॉब्लम हो जाएगा। और ये वाला सीन यहीं पर कट हो जाता है। उसके अगले सीन में हम लोग मशीरा पायरेट को देखते हैं। हम लोग देखते हैं कि वो लोग salvage के लिए सब लोग पानी में कूद जाते हैं और वो लोग बहुत ज्यादा बड़ा चढ़ा के शो ऑफ करके उन लोगों के सामने अपना काम कर रहा है। ऐसा दिखा रहा है कि वो लोग बहुत ज्यादा प्रोफेशनल है। तो उसके अगले सीन में हम लोग अंडर वाटर luffy, सांजी और जोरो को देखते हैं। जो luffy है वो एक मिरर के सामने बकचोदी पेल रहा है, जो जोरो है उसके कुछ टूटे फूटे स्वॉर्ड मिलता है उसको खोलने की कोशिश कर रहा है। जो सांजी है वो भी इधर उधर घूम रहा है और सांजी को कुछ टूटे फूटे चीज़ मिलता है, एक कंकाल मिलता है और उस कंकाल को देख के ऐसा लग रहा था कि उसके ऊपर किसी ने वार किया था, उसके ऊपर हमला करके मारा था। और उसके बाद जो luffy है वो जोरो के पास जाता है, कहता है कि देखो मुझे एक बक्सा मिला है। जो जोरो है वो उस ताले को तोड़ के उस बक्से को खोलता है, लेकिन हम लोग देखते हैं कि उस बॉक्स के अंदर कुछ भी नहीं है, बस एक पक्षी का पालक है, एक फेदर है। और तभी हम लोग देखते हैं कि उन लोगों के जहाज के दो साइड से बहुत बड़े बड़े लोहे के पैनल आ जाते हैं और आके अटक जाते हैं, जो कि जो पायरेट्स है, जो कि mashira pirates है, उन लोगों ने नीचे किया है उस जहाज को ऊपर उठाने के लिए। तो जो luffy है वो नीचे से चिल्लाता कहता है कि क्या चल रहा है यहाँ पर, और उन लोगों का आवाज गोइंग मेरी तक पहुंच जाता है। और ये सुनने के बाद जो मशीरा पायरेट का कैप्टन है वो उन लोगों की तरफ देखता है, लेकिन हम लोग देखते हैं कि जो उसब और नामी है वो लोग उन लोगों के आवाज को रोक देते हैं। और उसके बाद जो उसब है वो कहता है कि देखो तुम्हारे शिप के सामने जो बंदर है वो किस काम का है। तो जो उन लोगों का कैप्टन है वो कहता है कि ये डेकोरेशन के लिए नहीं है, ये सजावट के लिए नहीं है, इसका एक बहुत बड़ा काम है हमारे बिजनेस में। हम लोग देखते हैं कि वो लोग उन लोगों के शिप के सामने जो बंदर रखा हुआ है उसको निकाल के पानी में डुबा देता है और पानी में बहुत नीचे चला जाता है। जाने के बाद उस शिप को पकड़ लेता है और उसके बाद धीरे धीरे उस शिप को ऊपर की तरफ खींच रहा है। और ऊपर जो बंदर है, जो कैप्टन है मशीरा पायरेट का, वो लोग ऊपर से हवा दे रहे हैं, जो हवा है वो नीचे जा रहा है उस बंदर के जरिए। और उसके बाद वो लोग कहते हैं कि चलो चलो जल्दी जल्दी खींचो। और तभी हम लोग देखते हैं कि नीचे से कुछ लोग आवाज़ करते कहते हैं कि बॉस हम लोग को बचाओ, नीचे लगता है कि शिप पे कुछ लोग हैं और वो लोग हम लोग को मार रहे हैं। हम लोग देखते हैं कि उसे बहुत ज्यादा गुस्सा आ जाता है और कहता है कि मेरे बंदों को कौन पीट रहा है। और उसके बाद हम लोग देखते हैं कि वो भी पानी में कूद जाता है और पानी में कूद के नीचे की तरफ जा रहा है और जाते जाते उसके सामने एक सीकिंग आता है। हम लोग देखते हैं कि सीकिंग को एक ही पंच करके वो भगा देता है, इसका मतलब वो भी बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है और वो धीरे धीरे उस शिप के ऊपर जाके रुकता है। उसके अगले सीन में हम लोग शिप के अंदर का सीन देखते हैं। हम लोग देखते हैं कि luffy और बाकी के लोग अपने सूट से बाहर निकल जाते हैं। बाहर बहुत ज़्यादा हवा भर गया है, तो वो लोग कहते हैं कि हम लोग यहाँ पर सांस ले सकते हैं। जो जोरो है वो कहता है कि कौन इस शिप को, इस टूटे फूटे शिप को salvage करने की कोशिश कर रहा है मुझे नहीं पता, लेकिन यहाँ पर कुछ भी नहीं है। और तभी हम लोग देखते हैं कि वहाँ पर जो मंकी था वो तोड़ फोड़ के अंदर घुस जाता है और कहता है कि तुम लोग मेरे जगह पे क्या कर रहे हो, मेरे इलाके पे तुम लोग क्या कर रहे हो, तुम लोग हो कौन। और इस मंकी को देखने के बाद जो luffy है वो कहता है कि अरे ये तो एक मंकी है भाई, तुम्हारा मेकअप तो बहुत ज़्यादा अच्छा है। और luffy का ये बात सुनने के बाद ही जो mashira pirates का कैप्टन है वो बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है। हम लोग देखते हैं कि थोड़ी देर में उन लोगों में बहुत ज़्यादा दोस्ती हो जाता है। और तभी हम लोग देखते हैं कि उन लोगों के टूटे फूटे शिप के पास एक बहुत बड़ा जीव आ रहा है और वो आने के बाद उन लोगों के उस टूटे हुए शिप को खा जाता है। हम लोग देखते हैं कि वो पानी के बाहर आता है और वो एंटिटी पानी से बाहर आने के बाद हम लोग देखते हैं कि वो एक सी टर्टल है, लेकिन उसका साइज बहुत ही ज़्यादा बड़ा है। इतना बड़ा है कि जो गोइंग मैरी और जो mashira pirates का शिप है वो लोग कंपेयर भी नहीं कर सकते उस टर्टल के साथ। हम लोग देखते हैं कि सब लोग ही फटके हाथ में आ जाता है। तो इसी पॉइंट पे हम लोग का ये वाला एपिसोड खत्म हो जाता है। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। तो मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।